Hello friends, welcome to my channel. और मैं यहाँ अपनी washing machine को क्लीन कर रही थी। आज डीपली क्लीन करने का सोचा है। तो मैं ना क्लीनिंग कैसे करती हूँ, एक तो होती है डेली, एक weekly, जैसे weekly 15 डेज़ और वीक में जैसे एक बार कर लिया, Monthly और ईयरली। हाँ जी, मैं ऐसे है ना डिवाइड करके क्लीन करती हूँ। और हर जैसे सारे कपड़े जब वॉश हो जाते हैं तो उसके बाद मैं लास्ट में क्लीनिंग या किचन के कपड़े डाल देती हूँ और डिटर्जेंट डायरेक्ट ड्रम में डालती हूँ। तो यहाँ मैं जो लास्ट क्लीनिंग रहती है ना कपड़ों की, तो वो सब करने के बाद हर वॉश के बाद मैं है ना कपड़े से क्लीन करती हूँ इन रबर्स को। तो अभी मैं स्विच सारा निकाल के रख रही हूँ क्योंकि मुझे इसे अच्छे से क्लीन करना है। तो ये वाली क्लीनिंग जो रहती है ना, ये डेली की रहती है। और इसको क्या रहता है ना, जैसे हर वॉश के बाद क्लीन करना होता है, अदरवाइज़ है ना ये ब्लॉक हो सकते हैं। और कई बार है ना इसमें आप जब भी वॉश करेंगे देखेंगे ना तो उसमें बहुत ज़्यादा गंद जमा हो जाता है। तो मेरी मशीन को है ना चार साल से ऊपर ही हो चुके हैं और मैं हमेशा से ऐसे ही क्लीन करती आई हूँ जब से मैंने लिया है। और ये क्लीनिंग है ना हर वॉश के बाद ज़रूरी भी है, जिससे कि कपड़े भी अच्छे और साफ़ रहें। और फिर ना इसको अगर ज़्यादा ये गंदा हो जाएगा ना तो इसमें भी है ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ब्रश से रगड़ो और भी चीज़ें लो, तो वो सारा प्रोसीजर इतना लंबा करने की बजाय ये डेली क्लीन हो जाए ना तो मुझे ठीक लगता है। तो यहाँ मैं है ना अपना जो मेरा इसके ऊपर कवर चढ़ा हुआ है, इसका क्या है ना ड्रेन का और वाटर सप्लाई का पाइप लगाया हुआ है, तो वो मैं सारा नहीं निकालती हूँ क्योंकि फिर वो बार-बार नहीं निकाल सकते, लंबा झंझट हो जाता है। तो मैं इसको है ना जस्ट ऐसे ही गीले कपड़े से पहले सारी धूल मिट्टी को पोंछ लेती हूँ। तो ये वाली क्लीनिंग है ना मैं कर लेती हूँ, इसको Monthly कर लेती हूँ, जो सारा डस्ट वगैरह रहता है। तो जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता है तो इनको मैं कर लेती हूँ इस तरीके से, क्योंकि यहाँ धूल भी आती है तो बीच में कभी सारा निकाल के भी कर लेती हूँ। तो अच्छा, ये weekly भी क्या होता है ना, weekly मैं आगे का कपड़ा बस ऐसे ही फेर देती हूँ, बाकी इसे कॉलिन से मैं इसको क्लीन कर देती हूँ, जिससे कि कवर वगैरह है ना, वैसे मैं सोचती हूँ इसको वॉश करने का कवर को, लेकिन ये निकालना थोड़ा सा ना मुश्किल रहता है, तो मैं इसे निकली नहीं हूँ और पूरा खिसकाना पड़ता है। तो जस्ट ऐसे ही जो वाटर का वाटर सप्लाई वाला पाइप रहता है ना, उसको निकाल के उसका फ़िल्टर क्लीन कर देती हूँ। तो बस ऐसे करके ये मेरी क्लीनिंग होती है। जस्ट उसके बाद मैं करती हूँ पंद्रह से हफ्ते भर पंद्रह दिन में ऐसे एक बार मैं इसे ट्रे को है ना क्लीन कर देती हूँ। आप देख सकते हैं, नहीं तो इससे ज़्यादा भी गंदा हो जाता है। और यहाँ का पानी है ना बहुत ज़्यादा हार्ड है, तो इसके ऊपर ना थोड़ा-थोड़ा जैसे पानी के है ना दाग जैसे जम जाते हैं नमक वाले, वो हो जाते हैं इसके ऊपर, तो उसे छुड़ाना ना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मैं इसको ऐसे ही पंद्रह दिन में निकाल के अच्छे से ब्रश से क्लीन कर देती हूँ। अंदर तक इसको क्लीन कर सकते हैं, गीले कपड़े से मैं कर रही हूँ, धूल मिट्टी वगैरह बहुत ज़्यादा आ जाती है। सर्फ डिटर्जेंट, ड्राई डिटर्जेंट मैं कभी इसमें यूज़ नहीं करती हूँ, कभी कभार हो जाता है बट नहीं करती हूँ, क्योंकि इस पर ना डिटर्जेंट जम जाता है, इसलिए लिक्विड वाला ही मैं यूज़ करती हूँ। और इसको है ना अच्छे से, जैसे मैंने ये छोटा सा है ना अपने बच्चे का ब्रश लिया है जो पुराने हो जाते हैं, और ये ब्रश ना थोड़ा सा फ्लेक्सिबल वाला है तो अच्छे से आराम से मुड़ भी जाता है। तो बस जस्ट बर्तन धोने वाला जो लिक्विड रहता है ना उसी से क्लीन कर रही हूँ। और जो आप येलो देख रहे हैं ये सर्फ वगैरह का जो दाग रहते हैं ना वो रह जाते हैं। तो ये अक्सर है ना ज़्यादा भी होते हैं, अगर हम इसे है ना ज़्यादा दिनों तक क्लीन ना करें ना तो ये बहुत गंदा हो जाता है, और यही गंदगी है ना हमारे कपड़ों में जाती है। तो इससे बेटर है कि मैं इसको है ना क्लीन कर दूँ अच्छे से। और जो पानी का जो खारा खारा पानी जो इस पर जम जाता है ना वो अच्छे से नहीं निकलता है, क्योंकि पानी तो इसमें जाता रहता है और डेली मेरे काफ़ी सारे कपड़े वॉश होते हैं तो वो सब नहीं छूटता है। बट इस तरीके से क्लीन करते रहो ना तो ट्रे में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, किसी भी चीज़ की और लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये जस्ट ऐसे ही ब्रश से, सर्फ से आप जिससे चाहे क्लीन कर सकते हैं। छोटे ब्रश की ज़रूरत पड़ती है, जो रबड़ वाले रहते हैं ना तो वो सही रहते हैं। तो बस मैं इसको ऐसे ही क्लीन कर देती हूँ और ये सारे दाग धब्बे छूट भी जाते हैं, देखना भी बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तो ये पूरा ट्रे साफ़ हो जाता है। वैसे तो ये ऐसी चीज़ है कि हम इसे अगर हर वॉश के बाद ऐसे निकाल के ऐसे ही धो भी देंगे ना तो भी ये क्लीन रहेगा, लेकिन अगर weekly करेंगे या Monthly करेंगे तो इसको इतना ज़्यादा ब्रश वगैरह से क्लीन करना पड़ता है, अदरवाइज़ ये है ना आराम से क्लीन हो जाता है। स्टार्टिंग में तो मैं इसको कर देती थी, बट अभी थोड़ा सा टाइम मुझे कम लगता है, तो फिर मैंने सोचा कि है ना इसको फिफ्टीन डेज़ में अगर मैं एक बार भी करूँगी तो चलेगा, उस उस इतना इससे ज़्यादा गंदा नहीं होता। अगर मैं महीना लूँगी तो ज़्यादा गंदा हो सकता है। तो ये ट्रे बिल्कुल क्लीन हो गई है। उसके बाद आती है नीचे की बारी, तो ये क्या है इसको ओपन करना पड़ता है और इधर आता है थोड़ा सा ना पानी जमा रहता है, तो वो जो सर्विसमैन आते हैं ना वो जैसे बता के गए थे मैं तब से इसको वैसे ही क्लीन कर रही हूँ। ये भी आ, मैं ये इसे Monthly में करती हूँ, इसे ऐसा नहीं है कि weekly निकालना पड़ेगा, इसको इतना जल्दी जल्दी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट इसमें भी गंदगी बहुत ज़्यादा जमा हो जाती है, बहुत सारा गंद रहता है। आप देख सकते हैं कि इसको अभी मैं Monthly ही कर रही हूँ, बट ये बहुत ज़्यादा टाइम लेंगे तो गंदा हो जाता है, बट इतना ज़्यादा नहीं होता है। तो बस इसको अंदर से ना कपड़े से मैं सारा जो गंद रहता है उसे निकाल दूँगी। ये गंदगी है ना क्या करती है, ब्लॉक कर देती है। अगर इसको ऐसे ही छोड़ दिया ना तो धीरे धीरे मशीन ख़राब होनी शुरू हो जाती है। तो बस इसको कपड़े, सूखे कपड़े से या गीले कपड़े से जैसे चाहे इसको क्लीन कर दो और ये ट्रे निकल जाती है।
तो मैं इसे भी इसके अंदर बस जस्ट थोड़ा सा धूल मिट्टी था तो मैं ऐसे ही क्लीन कर रही थी। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा गंदा नहीं होता है, लेकिन अगर हम इसे ज़्यादा टाइम लेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा हो सकता है और ये क्लीन करना ना बहुत ज़रूरी है। अगर अपनी मशीन को, अप्लायंस को ज़्यादा लंबे टाइम के लिए चलाना है ना तो उसको Monthly या weekly क्लीनिंग बहुत ज़रूरी होती है। तो ये जस्ट देखिए कितना आराम से हो गया। इसमें मैंने कुछ भी नहीं लगाया, कोई साबुन वगैरह भी नहीं लगाया था। ब्रश से बस मैं जो कपड़े के रहते हैं ना रोए वगैरह, बस वो इस पर चिपक जाते हैं तो वो मैं हटा रही थी। देखिए बिल्कुल क्लीन हो गया है और ये आराम से बंद हो जाता है इस तरीके से घुमाते हुए। बस एक बार टाइट करना होता है, that's it, हो गया। बस कपड़ा मैंने इसलिए लगाया था क्योंकि पानी आता है तो वो मैं आपको दिखा रही थी पूरा। देखिए काफ़ी सारा पानी इसमें से निकलता है। तो अब बारी आती है पूरे वॉश करने की। तो जब भी मैं इस तरीके से वॉश करती हूँ ना तो फ़र्श भी क्लीन कर लेती हूँ। हालांकि ये मैं अपनी मेड को भी बोल देती हूँ, बट वही है ना, हमेशा बोलने पर ही होता है, तो मैं नहीं बोलती हूँ। कई बारी बोलती हूँ तो हो जाता है, नहीं तो मैं खुद ही कर देती हूँ जब मेरा ऑलमोस्ट सारे काम हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं पीछे है ना काफ़ी धूल मिट्टी आ गई थी, तो इधर से है ना ये क्लीन हो जाता है। धूल मिट्टी अंदर तक झाड़ू उतने अच्छे से नहीं जाती है, तो पानी से पीछे से क्लीन कर देती हूँ। और अगर कवर है ना तो पानी ऊपर से डाल सकते हैं पीछे, अदरवाइज़ वैसे मशीन के ऊपर पानी नहीं इतना जाना चाहिए। कवर है तो कोई बात नहीं है। तो थोड़ा सा मैं इसको क्लीन कर रही थी और पोंछ पोंछा लगा रही थी। तो इधर से है ना काफ़ी अच्छी क्लीनिंग हो गई थी। जब ये पूरा साफ़ हो जाता है ना तो काफ़ी अच्छा सेटिस्फेक्शन मिलता है कि हाँ चलो क्लीन हो गया। तो जस्ट इस क्लीनिंग के बाद पूरा जब मैं पोंछ देती हूँ तो इस एरिया को अच्छे तरीके से, फिर बारी आती है जो आप चाहो तो सिक्स मंथ में या साल में एक बार करो तो ठीक है। मेरे यहाँ तो बहुत ज़्यादा खारा पानी आता है, इस वजह से मैं ना जो पाउडर है जो मैं अभी इसमें डालने वाली हूँ उसका यूज़ करती हूँ। अदरवाइज़ कोई भी डिटर्जेंट का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि washing machine को है ना हर वॉश के बाद जैसे वॉश कर लिया तो लास्ट में कम से कम दो ढाई घंटे के लिए खुला छोड़ती हूँ, नहीं तो इसमें बहुत गंदी स्मेल हो जाती है। एक बार ऐसा ही हुआ था, मेरे बेटे ने इसे बंद कर दिया था और स्मेल बहुत ज़्यादा हो गई थी, तो इसलिए इसको है ना खुला छोड़ना पड़ता है। तो ये है ड्रम क्लीनर है, पूरा पूरा क्लीन कर देता है ये मशीन को, या ये कह लीजिए डिश वॉशर है, ऐसा कोई भी washing machine है तो ये उसको क्लीन कर देगा। नमक है ये बेसिकली मैंने लिया था उनसे कि मेरे यहाँ खारा पानी है, कभी मशीन ख़राब ना हो जाए। उन्होंने मुझे थ्री मंथ्स में बोला था, बट मैं थ्री मंथ्स में इसे यूज़ नहीं करती हूँ। मैं इसे छः महीने या सात महीने ऐसे यूज़ कर लेती हूँ एक बार। और ये पूरा का पूरा पैकेट लगता है, इसे ट्रे में डाल सकते हैं और इसका है ना टेम्परेचर वगैरह सब कुछ इसमें बताया हुआ होता है कि कैसे सेट करना है। तो अलग-अलग तरीके से करना होता है, इतने टेम्परेचर पे सेट करो फिर दोबारा वॉश करो। तो उन्होंने मुझे बताया था कि ये आप चाहो तो ट्रे में डाल दो और या फिर डायरेक्ट ड्रम में। तो मैं हाफ़ हाफ़ करके डालती हूँ, हाफ़ ट्रे में डाल देती हूँ और हाफ़ ड्रम में डाल देती हूँ। इसके बाद जो क्लीनिंग होती है ना, बहुत अच्छी क्लीनिंग होती है और कपड़े भी काफ़ी साफ़ धुलते हैं उसके बाद कि है ना एकदम से क्लीन लगने लगता है। जो स्मेल आ जाती है ना, अ, मेरे तो एक बार आ गई थी, तो ये पाउडर तब मेरे पास ख़त्म हो गया था। तो अगर ये नहीं भी है ना तो इसके अलावा आप कोई भी डिटर्जेंट लेकर भी डाल के क्लीन कर सकते हैं, लिक्विड वाला या जैसे भी हो। तो काफ़ी सारे लोगों की मशीन में है ना एक ऑप्शन रहता है ड्रम क्लीनिंग का, बट मेरे में नहीं है। तो मैं, अ, उन्होंने बताया था कि सिंथेटिक जो ऑप्शन है उस पर डाल सकते हैं। और उसमें क्या रहता है ना कि सारे ऑप्शन सेलेक्टेड हैं और उसके बाद वो प्री वॉश भी होता है, तो बार-बार मशीन चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑलमोस्ट इतना ही टाइम लेता है वो भी। तो मैं इसको डायरेक्ट इसी पे चला देती हूँ, तो ये कंप्लीट क्लीन होके निकलता है। देखिए अंदर ना काफ़ी अच्छी क्लीनिंग हो जाती है। और अभी आप देखिए पूरा रबड़ वगैरह सब कुछ क्लीन हो चुका है। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे ना तो इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर कीजिएगा। देखिए ये बहुत अच्छे से क्लीन हो गया। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.